तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं baljeet parmar हाज़िर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। आज हम चलते हैं थोड़ा सा एक बार वापस फिर अहमदाबाद जाना पड़ेगा, क्योंकि इतनी ज़बरदस्त और इन्फॉर्मेशन वो जो एकदम हिला के रखते थी आदमी को, कैसे गुजरात की उस समय की राजधानी में अंडरवर्ल्ड के काम करने के तरीके कैसे थे और जित मैक्सिमम काम, ज़्यादा से ज़्यादा क्राइम को अंजाम दिया गया जेल के अंदर बैठे हुए सरगनाओं ने। ये कमाल की बात है कि उस समय जब मोबाइल फ़ोन नहीं थे, जब कोई और कम्युनिकेशन का साधन नहीं था, जेल के ऑफिस से जाके फ़ोन करना नामुमकिन जैसा था, लेकिन फिर भी मैसेजेस आते जाते थे, प्लानिंग होती थी, एग्जीक्यूशन हो जाती थी, आदमी मार भी दिए जाते थे और आदमी करने करवाने वाला जेल के अंदर बैठा है। इसी किस्म का एक गुजरात को कि उस समय की राजधानी अहमदाबाद को हिला के रख देने वाला एक मर्डर हुआ था वहाँ के एक बहुत बड़े builder Sagir Ahmed का। अब Sagir Ahmed उस ज़माने के जो पॉलिटिशियन थे, डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ के, उनके भी काफ़ी करीब था। आपको मालूम है कि जो आदमी जितने पैसे वाला होता है उतना ही ज़्यादा चंदा पॉलिटिकल पार्टीज़ को देता है, बड़े-बड़े लीडरों के छोटे-मोटे काम भी कर देता है, किसी की शादी का खर्चा दे दिया, किसी के बच्चे की पढ़ाई का खर्चा दे दिया। इस किस्म के काम करके वो अपने धंधे को आगे बढ़ाने के लिए पॉलिटिशियंस का साथ लेते रहते हैं अपने पैसे के बल पर। तो वो पैसा बोलता है, जैसे कहते हैं, तो गुजरात में पैसा कुछ ज़्यादा ही बोलता है। तो वो किस्सा Sagir Ahmed के मर्डर का अपने आप में इतना सनसनीखेज है कि हम सोच नहीं सकते कि इतनी बड़ी प्लानिंग एक सरगना जेल में बैठ के कैसे कर सकता है, लेकिन वो, वो कंस्पिरेसी साजिश हुई। किस्सा है Abdul Lateef गुजरात का, जिसको अनक्राउंड किंग कहा जाता था, बेताज बादशाह कहा जाता था। लेकिन ये एक मर्डर उसके कफन में आखिरी कील बन के साबित हो गया। The last nail in the coffin of Abdul Lateef. इसके पहले उस शख्स ने इतने क्राइम किए, इतने ज़बरदस्त किस्सों को अंजाम दिया, इंक्लूडिंग जिसमें एक जिम खाना में जाके नौ लोगों को मार दिया गया था ए के फोर्टी सेवन जैसी ऑटोमेटिक वेपन का इस्तेमाल करके। ऐसे केसेस में वो आदमी बचता रहा, बरी होता रहा, ज़मानत पे आता रहा, लेकिन एक वो केस जिसमें उसकी कोई डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट सिद्ध नहीं होती थी और अगर वो ज़िंदा रहता तो बरी भी हो जाता, क्योंकि बाकी के पाँच के पाँच लोग उस केस में बरी हो गए। लेकिन जैसे कहते हैं कि वो तकदीर का वो हिस्सा जो है जिसमें आपकी मौत लिखी होती है वो बदलता नहीं है, वो जब आना है तो आना है। और लतीफ़ Abdul Lateef के साथ भी ऐसा ही हुआ। हुआ कुछ ऐसे कि लतीफ़ उस ज़माने में तकलीफ़ में चल रहा था। बॉम्ब ब्लास्ट के बाद जो धंधे थे सब बंद थे, गैंग तितर बितर हो गया था, अपने आदमी उसके कुछ मारे गए, कुछ भाग गए। ये आदमी भी दुबई चला गया था, वापस आता है, दिल्ली से बैठ के एक्सटॉर्शन रैकेट शुरू करता है, पैसे की फिरौती गुजरात के लोगों से करता है और अपने कुछ साथियों के साथ मिलके। उसी की खबर गुजरात पुलिस को मिलती है, दिल्ली पुलिस को मिलती है और फाइनली एक दिन आप इस आदमी को दिल्ली से अरेस्ट करके अहमदाबाद लाया जाता है। वो किस्सा मैं आपको कुछ महीने पहले सुना चुका हूँ, लेकिन आज वाली कहानी उस किस्से के बाद की कहानी है। तो इस भाई साहब को, शख्स को अहमदाबाद की के नज़दीक बाहर बाहर बनी साबरमती जेल में रखा जाता है। साबरमती जेल में इसके कुछ खास लोग अंदर थे, कारिंदे थे, जिनमें से कुछ लोग ऐसे थे जो बड़े सीरियस क्राइम्स में कोई सज़ा भुगत रहा था, कोई अंडर ट्रायल था। लेकिन पैसा तो जेल के अंदर बैठ के भी चाहिए। गुजरात की जेलों में एक कहावत है कि आपका सबसे बड़ा रिश्तेदार पैसा होता है। अगर वो रिश्तेदार आपके पास है तो आप कुछ भी कर सकते हो जेल में बैठ के भी। तो ये भाई साहब को पैसे की कमी थी, Abdul Lateef को चाहिए था पैसा और उसको लिए उसने ढूंढा कि कितने एक बड़ी रकम वसूली जा सकती है। तो अंदर अपने साथियों के साथ सलाह करते करते टारगेट बनाया गया Sagir Ahmed builder को, जो एक ज़माने में इसको अच्छी तरह जानता था। लेकिन कहते हैं कि जब पैसे की ज़रूरत होती है तो आदमी दोस्तों को भी भूल जाता है। इस आदमी ने अपनी दोस्ती का भी ख्याल नहीं रखा और उसको अपने तरीके से जेल से मैसेज पहुंचाया कि मुझे दस हज़ार रुपया, दस लाख रुपया इमीडिएटली दे दो, नहीं तो अंजाम बुरा होगा।
अब Sagir Ahmed ने ये बात सीरियसली नहीं ली, क्योंकि उसके पुराने चीफ मिनिस्टर और नए मंत्री लोग कई उसको अच्छी तरह जानते थे और उसको कुछ ओवर कॉन्फिडेंस भी था कि अब तो लतीफ़ का गैंग तकरीबन ख़त्म हो चुका है। उसका एक ही जो खास आदमी था जो उसकी गैर हाजिरी में पूरा गैंग संभाल रहा था, abdul wahab खान बलोच, वो भी जेल में था। तो उसको लगा Sagir Ahmed को कि मुझे ये आदमी की आज के दिन में हिम्मत नहीं लगती कि मेरा नुकसान कर सकेगा। लेकिन उसने कोई ज़्यादा प्रिकॉशंस नहीं लिए, कोई पुलिस कंप्लेंट नहीं किया कि मुझे धमकी मिल रही है। और लेकिन इसके इनकार करने से एक प्लानिंग रची गई जिसके तहत मुंबई में दो जो शार्प शूटर छिपे हुए थे, स्लीपर सेल जिनको हम बोलते हैं, वो कंट्रैक्ट किलिंग का काम करते थे। वो दो भाई थे, सगे भाई, वो एक का नाम था जयराज जडेजा, दूसरे के नाम था रविराज जडेजा। बहुत से कंट्रैक्ट किलिंग के केस उन्होंने किए थे डिफरेंट गैंग्स के लिए, लेकिन नाम कभी सामने नहीं आया था। वो इतने शातिर और चतुर थे दोनों भाई कि जब कभी मुस्लिम इलाके में जाके शरण लेते थे क्राइम करने के बाद, तो वहाँ पे वो मसीह मनीर मुनीर अपना नाम रख लेते थे, दूसरा भाई मुस्तफ़ा रख लेता था, कहीं एक अब्दुल्ला बन गया, दूसरा भाई अहमद बन गया। और उसी तरह जब कहीं दूसरे एरिए में शरण लेना तो एक संजय बन जाता था, एक अजय बन जाता था। तो इस किस्म के नाम बदले रहे, बदलते रहते थे, हुलिया बदलते रहते थे और पकड़ में नहीं आए थे। उनका नाम जो क्राइम के समय पे जिस इलाके में रहते थे, जिस नाम से लोग उनको वहाँ जानते थे, उसी नाम पे उनके केसेस में वो नाम दर्ज हो गए। लेकिन असली कौन है, असली क्या नाम है, ये किसी को पता नहीं था। तो उन लोगों को लतीफ़ ने अपने तरीके से अहमदाबाद में काम करने के लिए बुलाया। अब वो तो बाहर के आदमी थे, उनको अहमदाबाद की इतनी नॉलेज नहीं थी। तो उसके लिए लतीफ़ का आ, का जो जोड़ीदार था खास abdul wahab, उसके साथ एक यंग लड़का काम करता था जिसका नाम था siddikk ghanti। घंटी वो नहीं जो हम मंदिर में बजाते हैं या कोई और तरीके में इस्तेमाल हुई जाती है, बेल जिसको हम बोलते हैं अंग्रेज़ी में, वो घंटी नहीं। गुजरात में जो आटा पीसने वाली चक्की होती है उसको गुजराती में घंटी कहते हैं। और ये सिद्दीक जो है, इसकी जो फैमिली थी वो पुश्तों से आटे की चक्की चलाया करते थे और फैमिली में सब जो आदमी हैं, मर्द हैं, उनके नाम के साथ घंटी शब्द जुड़ गया क्योंकि वो आटे की चक्की का काम करते थे। तो उनमें से ये यंग लड़का था siddikk ghanti।
इस ये वहाब के साथ काम करता था और इसको ड्यूटी ये लगाई गई कि हम आपको दो आदमी देंगे जो इसका Sagir Ahmed का काम करेंगे और तुम उनको गाइड करोगे। तो इस आदमी को एक मोटरसाइकिल दिया गया, एक स्कूटर दिया गया और इसको बताया गया कि हथियार कहाँ से कलेक्ट करने हैं। तो ये ये सब पुलिस रिकॉर्ड में है, अगर आप पुरानी कोई फाइलें पढ़ो उस केस की जजमेंट की तो आपको मालूम पड़ जाता है। लेकिन मैंने वो मुझे पढ़ने की ज़रूरत इसलिए नहीं पड़ी क्योंकि पिछले कई दिनों से मैं इस शख्स के टच में हूँ। मेरी बहुत बार उससे फ़ोन पे बात हो चुकी है पिछले तीन चार दिनों में siddikk ghanti के साथ। उसने अपने तरीके से जो पूरा किस्सा हुआ वो मुझे सुनाया, क्योंकि उसने जो स्टेटमेंट दी थी पुलिस को वो भी सब मुझे बताई, कैसे कैसे वो इस लाइन में आया, कैसे निकला और आज अपने कैसे क्राइम के दूर एक ज़िंदगी व्यतीत कर रहा है अपनी फैमिली के साथ। वो पूरा किस्सा मुझे सदीक ने बताया पिछले दिनों में। खैर, तो सदीक की ड्यूटी लगाई गई उनका गाइड बनने के लिए, लेकिन सदीक भी कोई कम आदमी नहीं था, ये भी ख़तरनाक आदमी था। उस ज़माने में नौजवान भी था, जोश भी था। आगे एक एक पेट्रोल पंप लूट चुका था, एक कुछ और कहीं डकैती कर चुका था। तो हथियार चलाना और क्राइम को अंजाम दे के भागना इसको अच्छी तरह आता था। तो इन लोगों ने, सदीक ने पूरी रैकी की अहमद Sagir Ahmed की कि वो कहाँ निकलता है, कहाँ बैठता है, किस दोस्तों को मिलता है रोज़, और कहाँ एक ऐसी जगह सेफ ढूंढी जा सकती है जहाँ पे उसको मारा जा सकता है। तो इसको एक तरह खबर मिलती है कि आने वाले कुछ दिनों में Sagir Ahmed एक शादी के फंक्शन में जाएगा, जुहूपुरा के एरिया में, दाना निबड़ी करके एक जगह है, वहाँ पे एक शादी अटेंड करेगा और उस शादी पे इसको घेरा जा सकता है। और सदीक के मुताबिक उन्हीं दिनों में Sagir Ahmed ने एक नई मारुति वन थाउजेंड गाड़ी खरीदी थी और वो गाड़ी खुद चलाने का शौकीन था, कभी ड्राइवर नहीं रखता था, वो बॉडीगार्ड नहीं रखता था। तो इन लोगों ने उस शादी के मंडप के बाहर फील्डिंग लगा के वो हथियार जो फोर फिफ्टी बोर का कोई उसने बताया था, वो हथियार जहाँ से बोला गया था कलेक्ट करके उन लोगों को जो जडेजा ब्रदर थे उनको दिया गया। और वो दोनों ब्रदर जो थे वो चाकू छुरा चलाने के भी बहुत बड़े माहिर थे। तो वो आ, गोली से ज़्यादा भरोसा चॉपर पे, चाकू पे, छुरे पे रखते थे कि गोली कई बार मिस हो सकती है, लेकिन छुरे का वार जो है वो खाली नहीं जाता। और इस केस में भी ऐसा ही हुआ। और जैसे ही अहमद Sagir Ahmed उस शादी से बाहर निकला और पार्किंग जहाँ उसकी गाड़ी खड़ी थी वहाँ पे जैसे ही दरवाज़ा खोल के अंदर बैठा तो इन लोगों ने उसके ऊपर इमीडिएटली अटैक किया। एक गोली उसके सर में मारी गई, लेकिन ये श्योर करने के लिए वो वाकई मर गया है या बचे नहीं तो उस छुरे से उसकी गर्दन भी काट दी गई। बहुत बेरहमी वाला मामला है, नहीं होना चाहिए ऐसा, लेकिन क्राइम की दुनिया में ये सब चलता है। तो वहाँ पे उसको मार के उस शादी पे, क्योंकि बहुत सारे वीआईपी लोग भी आने वाले थे, इसलिए एक पुलिस की वायरलेस मैन भी वहाँ पे खड़ी की गई थी। उसका इंचार्ज था एक एएसआई असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, वो अपनी वो पीसीआर मैन लेके वहाँ पे खड़ा था। उसने यह हादसा होते हुए देखा, उसने इनको पकड़ने की कोशिश भी की, लेकिन ये लोग अपना वो जो रिवाल्वर जब पिस्टल जो भी था वो दिखा के और चाकू लहराते हुए वहाँ से अपना एक मोटरसाइकिल और स्कूटर वो लेके बड़ी स्पीड से वहाँ से भाग जाते हैं। अब उस एएसआई ने देख तो इनको लिया, लेकिन पहचान नहीं सका कि ये आदमी कौन है। और ये मर्डर होने के पहले ही इनको पूरी वहाब ने जो Abdul Lateef का जो काम करता था पूरा, उसने इनको पहले ही बोल दिया था कि आप उसका काम करने के बाद अहमदाबाद में मत रुकना और बहुत दूर कहीं चले जाना और काफ़ी समय तक पकड़े जाने से बचते रहना। और उसी चक्कर में इन लोगों ने जैसे ही वहाँ से निकले तो जो siddikk ghanti था वो अपना उसने पहले ही बंदोबस्त के करके रखा हुआ था, वो आदमी कतर चला जाता है, दोहा कतर। वहाँ पे जाके उसके पहले नौकरी वोकरी का इंतज़ाम करके रखा था, वहाँ जाके वो नौकरी कर लेता है। और जो जडेजा ब्रदर थे, रवि राज और जयराज, वो दोनों हमेशा की तरह फिर गुल हो जाते हैं। तो पहले चार साल तक इसमें इन्वेस्टिगेटर्स को कोई सफलता नहीं मिलती। खैर, वो उसके पहले जो हुआ वो मैं आपको बता दूं कि जैसे ही ये हादसा होता है, पूरे गुजरात में एक डर का माहौल बनता है कि इतने बड़े builder को दिन दिहाड़े शादी के मंडप के बाहर इतनी भीड़ के सामने और पुलिस की पीसीआर वैन के सामने मर्डर कर दिया जाता है। सरकार की बहुत बड़ी निकम्मापन है, बहुत बड़ी अनगहली है। तो builder लॉबी जो है वो मंत्रियों को मिलने लगी, होम मिनिस्टरों को, पुलिस कमिश्नर को, तो ऐसे करके एक बड़ा प्रेशर पुलिस के ऊपर था। तो पुलिस ये तीनों तो भाग गए, लेकिन वो जो सुई थी, जो तलवार थी, वो लटक गई Abdul Lateef के गले पर। अब Abdul Lateef को उसकी पूछताछ शुरू हुई तो वो साहब मुकर गया कि मेरा इस मर्डर से कोई लेना देना नहीं है, मैं कोई जिसने भी किया मुझे नहीं मालूम, मैं इनको नहीं जानता। लेकिन पुलिस को एक स्केप कोट चाहिए थी, सबूत हो या नहीं हो, लेकिन पुलिस का मानना था कि ये मर्डर केस के पीछे बिल्कुल Abdul Lateef का ही हाथ है। कुछ छोटे मोटे उनको आ, आ, कुछ बातें कुछ मालूम पड़ी जेल से इंक्वायरी करते करते, जिसके शक पे उन्होंने Abdul Lateef का रिमांड दिया कोर्ट में एप्लीकेशन दे के। और कुछ हाई लेवल पे ये भी फैसला कर लिया गया कि अभी अनफ is enough, अभी इस आदमी को इसका एनकाउंटर कर देना चाहिए, ये तो जेल में बैठ के भी इस किस्म की हरकतों को अंजाम दे रहा है। तो वो एनकाउंटर की जो एक एक सरकारी या गैर कानूनी किस्म से एक मंजूरी दी जाती है हर इनकाउंटर में, सीनियर ऑफिसर जो हैं वो मंजूरी देते हैं, उस तरह से ये एक सीक्रेट डिसीजन कर लिया गया कि इसको जब नेक्स्ट डे इसको निकाल के लेके जाया जाएगा इंटरोगेशन के लिए क्राइम ब्रांच के ऑफिस में या कोर्ट में इसका रिमांड लेने के लिए, तो इसको कहीं ना कहीं बड़े तरीके से ठिकाने लगा दिया जाए। इस बात की खबर एक दिन पहले Abdul Lateef के बड़े भाई रज़ाक को लीक होती है पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से, उसके कुछ अदर आदमी इनके थे। तो मैं बहुत साल पहले मैं अहमदाबाद में एक बार रज़ाक को मिला, तो अब तो पता नहीं शायद वो है कि नहीं है। उसने मुझे तभी भी बताया था कि मुझे एक दिन पहले मालूम था कि कल मेरे भाई का एनकाउंटर होने वाला है। तो ये बात उसने बड़े तरीके से जेल में Abdul Lateef के पास भी पहुंचा दी कि तू अगर कोई अपना बचाव किसी तरह कर सकता है तो कर ले, कल तेरा आखिरी दिन है। अब देखिए लतीफ़ जेल में बैठ के क्या करता, कोई बीमारी का बहाना नहीं लगा सकता, फिट था पूरी तरह और कोई साधन नहीं है बचने का। तो अब देखिए कि एक वो शख्स जिसको एक दिन पहले पता है कि आज के कुछ बचे हुए घंटे और पूरी रात ये मेरे ज़िंदगी के आखिरी लम्हे हैं, और नेक्स्ट डे वही हुआ जो पता था। उसको कोर्ट में ले जाते हुए रास्ते में ये कह के कि वो भागने की कोशिश कर रहा था पुलिस के चंगुल से, इसलिए उसको गोली मार के मारना पड़ा। तो ये एक एंड होता है Abdul Lateef का। देखिए, इतना बड़ा वो आदमी जिसके एक समय उसके कालूपुर वाले और दरियापुर वाले उसके दरबार में जहाँ पूरे का पूरा पठान गैंग एक समय पे शरण लिया करता था, लोग उसको झुक झुक के सलाम करते थे। पाँच सात सीट से एक ही बार जीत के कारपोरेटर की इलेक्शन जीती, एक नया रिकॉर्ड रखा था इलेक्शन हिस्ट्री में उस शख्स ने, और जो अंधाधुंध अपने लोगों को पैसे बांटा करता था, बड़े बड़े अफसर और पॉलिटिशियन उसकी शरण में आते थे वोट लेने के लिए, पैसा लेने के लिए, और वो आदमी मारा गया। मैं तो कहता हूँ वो गुजरात में उसके मरने के बाद एक कहावत चली थी थोड़े दिन कि इतने बड़े आदमी को एक छोटे से आदमी की चक्की ने पीस दिया। तो जैसे दाना चक्की में पिस जाता है, इस तरह Abdul Lateef एक चक्की में पिस के, वो घंटी की चक्की में पिस के मर गया। तो ये एक उसका एक कहानी थी, चैप्टर था। तो एक बड़े क्राइम के युग का अंत होता है गुजरात में Abdul Lateef के मरने के बाद। लेकिन अब ये चार साल तक ये लोग कोई हाथ में नहीं आता। तो चार साल जब हो गए तो जामनगर में एक बहुत सेंसेशनल मर्डर हो जाता है एक दिनेश बाबू भाई का। उसकी investigation anti terrorist squad Gujarat को दी जाती है। उसकी तहकीकात करते करते एटीएस कुछ लोगों को पकड़ती है। जो उस इन्वेस्टिगेशन टीम के इंचार्ज थे दिनेश परमार, वो डीएसपी थे, deputy superintendent of police Dinesh Parmar. उनको एक खबर मिलती है कि इस केस से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ लोगों ने नरोड़ा पाटिया के पास शरण ले रखी है। तो वो उनको खबर मिलते एक स्पेशल टीम दिनेश परमार के नीचे रात को उस जगह पे रेड करते हैं और उस रेड में ये दोनों शख्स पकड़े जाते हैं, जडेजा बंधु जयराज सिंह और रविराज सिंह, गुमान सिंह इनके बाप का नाम था, जयराज गुमान सिंह जडेजा। तो इनकी जब इंटरोगेशन होती है, आपको पता है पुलिस इन्वेस्टिगेशन कैसे करती है, इंटरोगेशन कैसे करती है, तो वो सब करते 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 इन्होंने बता दिया कि जो Sagir Ahmed का मर्डर हुआ था वो भी हमने किया था। अब ये बहुत बड़ी ब्रेक थी गुजरात पुलिस के लिए। चार साल से जिन लोगों को ढूंढा जा रहा था वो किसी और केस के सिलसिले में इनके हाथ लग गए और उन लोगों को पकड़ के साबरमती जेल में रखा गया, उनके ऊपर केस चला, लेकिन कुछ सालों के बाद वो दोनों साक्ष्य बरी हो जाते और उस केस में जो आ, Abdul Lateef का जो नाम था as main planner and conspirator, वो भी बरी हो जाता है। अब देखिए कि अगर वो आदमी नहीं मारा जाता उस एनकाउंटर में तो इन लोगों के साथ वो भी बरी हो जाता, लेकिन केस ख़त्म नहीं होता। तीसरा आदमी अभी तक वांटेड था siddikk ghanti. अब ये आदमी कतर में है। तेरह साल के बाद वो अचानक हिंदुस्तान में आता है 2010 में और पकड़ा जाता है अहमदाबाद में। उसको जब पकड़ के उसकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड होती है तो वो आदमी बहुत क्लियरली अपने स्टेटमेंट में कहता है कि इस मर्डर के पीछे पूरे का पूरा abdul wahab का नाम था। अब Abdul Lateef तो मर गया, abdul wahab जिंदा था जो जेल के अंदर बैठ के पूरी सरगर्मी से लतीफ़ गैंग को चला रहा था। उसके बहुत किस्से हैं, मैं कल जब परसों एक आ, बहुत आपको सनसनीखेज किस्सा सुनाऊंगा abdul wahab खान बलोच का। तो ये पूरे की पूरी प्लानिंग उस आ, आ, वहाब खान बलोच ने की थी और उसने एक लाख पाँच हज़ार पचास हज़ार रुपये मुझे दिए थे उन लोगों को देने के लिए, Sagir Ahmed builder को मारने के लिए। और ये बात पहले वो लोग अपनी स्टेटमेंट में लिखा चुके थे जब पकड़े गए थे कि हमें डेढ़ लाख रुपया दिया गया था और हमारे साथ ये आदमी siddikk ghanti था। तो इस आदमी के स्टेटमेंट से, कन्फेशनल स्टेटमेंट से फिर तहलका मचता है। तो अब वहाब के ऊपर दबाव और बढ़ता है। अब उसको ठिकाने लगाने की कोशिशें होती हैं, वो कैसे सब होती हैं और कैसे फ्लॉप होती हैं वो मैं आपको आने वाले उसमें बताऊंगा। लेकिन अल्टीमेटली एक नया केस फिर चलता है siddikk ghanti और abdul wahab के ऊपर, और वो केस भी दो साल में सबके सब लोग बरी हो जाते हैं, इंक्लूडिंग वो एएसआई जिसने गोली चलते हुए देखी थी शादी के मंडप के बाहर, वो भी पहचानने से इनकार कर देता है। तो केस खुर्द बुर्द, सब लोग बरी, सब लोग अपने अपने घर। लेकिन उन दिनों में जेल के अंदर बैठ के abdul wahab ने और क्या क्या कांड किए वो बहुत सनसनीखेज हैं। वो आपको मैं कल सुनाऊंगा या परसों, कुछ और डिटेल आ रही है, मैं कुछ और बहुत से लोगों से बात कर रहा हूँ। तो ये देखिए, आज मैं आपको इस एपिसोड में कुछ तस्वीरें भी दिखाई हैं, आपने देख ली होंगी अभी तक। तो देखते रहिए आने वाले दिनों में गुजरात के अंडरवर्ल्ड के कुछ और अनसुने किस्से, कहानियाँ। तब तक के लिए आप सबका शुक्रिया, धन्यवाद।